यह जानते हैं कि री इंबर्समेंट की प्रक्रिया क्या है क्या होता अगर काजल ने नेटवर्क हॉस्पिटल के बारे में पता नहीं किया होता क्या अस्पितार राज का इलाज नहीं करता ऐसे में भी अस्पितार राज का इलाज जरूर करता लेकिन cashless उपचार नहीं बलकि reimbursement process की साथ अब इस reimbursement में क्या होता है? पहले policy लेने वाला अस्पताल के सारे bills खुद भरता है और उसके बाद वो सारे bills insurance company को जमा कर देता है और insurance company उस बिर की भरपाई policy लेने वाले को कर देती है इसलिए जब आपका ग्राहक policy खरीद रहा है तो उसे इन सब नियम की जानकारी जरूर दीजिए